उत्रपरदेश के जिला बरेली को दहलाने वाले शिवम हत्याकान को अंजाम देने वाला कोई और नहीं बल्की उसका दोस्त निकला है मीरगंज पुलिस ने आरूपी इर्शाद को मुट्भेड में ग्रफतार कर लिया है इर्शाद के पैर में गोली लगी है उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है इर्शाद ने शिवम के हत्या को क्यों अंजाम दिया इसके जवाब में उसके बताया कि करीब 5 साल पहले शिवम ने उसके साथ जबरन समलेंगिक संबंद बना लिये थे शिवम की ये हरकत उसे हमेशा टीस देती रही और इसी आक्रोश रंजिश में उसने शिवम को मौत के घाट उतार दिया घटना करम मीर गंज खस्वे का है राम बावु दिवाकर के 22 साल के बेटे शिवम दिवाकर बुदबार की शाम को लापता हो गये थे आखिर में उनके घर से करीब 500 मीटर दूरी परिस्थित एक बाग में शिवम का शब परामद हुआ था शिवम की लाश देखने वाले धर्रा गए चाकूओ से उनका पूरा शरीर छलनी किया गया था और गला रेत कर लगवक अलग कर दिया गया था बरबर तरीके से किये गए इस हत्याकान की लाश देखकर पुलिस कर्मी भी संग रह गए थे पुलिस ने मामले की परताज शुरू की तो शक और जांच इर्शाद तक पहुँची जो शिवम का दोस्त था पुलिस ने जांच परताल में तमाम तथ्यों को चानने के बाद इर्शाद की गरफतारी के लिए दविश्ट दी बताते हैं कि शिवम ने इर्शाद के साथ की थी और इसी रंजिश में उसने शिवम को मौत के घाट उतार दिया परेली की एसपी ने इस हत्याकान को लेकर क्या कहा सुनिए दिनांग 11 सितंबर 2024 को मीरगंज थाने के अंतरगत एक 22 वर्षिय युवक की गला रेत कर निर्मम हत्या हुई थी CCTV फुटेज और कॉल डीटेल्स के माध्यम से इर्शाद एक संदिक्त का नाम प्रकाश में आया था जिसे आज प्राता है 14 सितंबर को गिरफतार किया गया है गिरफतारी के दोरान आरोपी ने पुलिस पर फाइरिंग की थी जिस पर पुलिस द्वारा प्रसिक्षन में सिखाये गए तरीके से जवाबी फाइरिंग की गई आत्मरक्षाट जिसमें जो आरोपी है उसके पैर में गोली लगी है और उसे गिरफतार करके अब भेजा जा रहा है और उससे पहले उसका उपचार के लिए भी भेजा गया है आगे की विदिक कार रहे इसमें प्रचलित है पूश्ताच के दोरान कुछ तथ्य सामने आये जो मैं बताना चाहूंगा आपको इर्चाद मृतक को काफी वर्षों से जानता था उसके अनुसार कुछ वर्ष पहले मृतक ने इसके साथ सामनेंगे एक संबंद बनाये थे जिनको लेकर इसको काफी आत्मगलानी थी और उसके प्रती घृणा और क्रोध था जिसको लेके इसने ये थान लिया था कि ये मौका मिलने पर उसे मारेगा और दोस्ती के कारण इसने धोके से जुम्रितक है उसको शराब पीने के बहाने बुलाया एक निर्जन स्थान पर और उस थान पर बुलाने के पश्चाथ इसने उसका गला रेद कर हत्या कर गी इसक जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह काफी टाइम से इसमें प्लानिंग कर रहा था इसके अनुसार एक महिने भर से इसमें प्लानिंग कर रहा था और यह ऑनलाइन वी ऐसे वीडियो भी देख रहा था इसके अनुसार कि जिसमें किस प्रकार जल्दी हत्या की जा सकती है और गल इसने यही बताया है कि यह इंटरनेट पर यह चीजे देखता था कि किस प्रकार से गलाक रेट कर ना जल्दी किसी पर मारा जा सकता है और वही इसने तरीका अपना है